So hey guys welcome back to my channel और आज मैं एक्सप्लेन करने वाली हूँ हाल ही में Amazon prime पर रिलीज हुई Thai Indian movie Congrats My Ex को। ये एक थाई मूवी होने के साथ साथ एक इंडियन वेडिंग पर बेस्ड है और यही इसे काफी इंटरेस्टिंग बनाती है क्योंकि आजकल लोगों को थाई कोरियन जैसी मूवीज और सीरीज बहुत पसंद आ रहे हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं अपनी आज की स्टोरी की तरफ। तो कहानी की शुरुआत में हमें एक लड़की को दिखाया जाता है जो अपने ऑफिस में बैठकर काम कर रही होती है। वो रात के इस वक्त उस पूरे ऑफिस में एकदम अकेली थी। तभी उसे उसके दोस्त का कॉल आता है और वो उसे बताता है कि मुझे एक हॉरर स्टोरी के बारे में पता चला है और अगर तुम भी उसके बारे में जानना चाहती हो तो मैं तुम्हें एक वीडियो भेजता हूँ। और जब वो लड़की उस वीडियो को प्ले करती है तो उसमें बताया जा रहा था कि एक बार एक लड़की अपने ऑफिस में लेट नाइट तक काम किया करती थी और वो पूरे ऑफिस में एकदम अकेली भी थी, जिसके बाद वो लड़की थोड़ा डरने लगती है और अपने आसपास देखने लगती है। तभी अचानक से वहाँ की लाइट्स चली जाती है, जिससे वो और ज्यादा डर जाती है और वो भागकर ऑफिस से बाहर जाने लगती है। लेकिन वहाँ का दरवाजा बंद था, जिसे वो जल्दी से अपनी चाबी से खोलने लगती है। लेकिन वो देखती है कि उसके पीछे एक लड़की है जिसने बहुत ही अजीब से कपड़े पहने हुए थे और वो बहुत ही अजीब तरह से डांस करने लगती है। वैसे उसका डांस तो बहुत फनी था। तभी वो डांस करते करते उसी की तरफ आने लगती है और वो लड़की चिल्लाती हुई वहाँ से भागकर अपनी कार में आकर बैठ जाती है, जहाँ वो देखती है कि उसके कार में एक अजीब सा मोटा आदमी बैठा है, जिसे देखकर वो चिल्लाने लगती है। और अब जाकर हमें पता चलता है कि ये सब एक प्लान था जो Risa नाम की एक लड़की का था, जो इस मूवी की लीड एक्ट्रेस है। दरअसल Risa उस लड़की को ऑफिस से डराकर बाहर निकालना चाहती थी कि जब वो भागकर बाहर आएगी तभी उस लड़की का बॉयफ्रेंड उसे सरप्राइजिंग तरीके से शादी के लिए प्रपोज करेगा। मगर यहाँ तो Risa का सारा प्लान उल्टा पड़ जाता है। वो लड़की इतना ज्यादा डर जाती है कि वो उस मोटे आदमी को एक जोरदार लात मारती है और कार से उतर जाती है। तभी उसका बॉयफ्रेंड उसे प्रपोज कर ही रहा होता है कि वो लड़की उसकी तरफ ना देखते हुए चिल्लाती हुई सड़क पर चली जाती है और एक गाड़ी से उसका एक्सीडेंट हो जाता है। ये देखकर सभी के होश उड़ जाते हैं। अब हम उसी लड़की को हॉस्पिटल के बेड पर पड़े देखते हैं और उसका बॉयफ्रेंड वही हॉस्पिटल में उसे शादी के लिए प्रपोज करता है, जिससे वो लड़की भी शादी के लिए मान जाती है, लेकिन अपनी हड्डियां तोड़वाने के बाद। नेक्स्ट सीन में हम Risa को उसके दोस्तों के साथ देखते हैं और हमें पता चलता है कि असल में Risa एक वेडिंग प्लानर है और इसीलिए वो उस लड़के के लिए काम कर रही थी। तभी Risa के दोस्त जैन के पास किसी का कॉल आता है और उसे पता चलता है कि उसे चार वेडिंग ऑर्गेनाइज करने का ऑर्डर मिला है, लेकिन वो Risa से कहती है कि एक साथ मैं चार चार वेडिंग कैसे संभाल पाऊंगी, इसीलिए मुझे तुम्हारी हेल्प चाहिए, क्या तुम मेरे लिए इनमें से एक वेडिंग ऑर्गेनाइज कर सकती हो? फिर ये तीनों अपनी एक फ्रेंड छवि के पास जाते हैं। छवि ने ही जैन को कॉल करके वेडिंग ऑर्गेनाइज करने का कहा था। जैन छवि को बताती है कि Risa को भी एक वेडिंग ऑर्गेनाइज करनी है, तो छवि Risa को बताती है कि ठीक है, मेरे पास तुम्हारे लिए एक बहुत अच्छा ऑर्डर है, तुम्हें एक इंडियन वेडिंग ऑर्गेनाइज करनी होगी जिसके लिए तुम्हें बहुत सारे पैसे मिलेंगे।
Risa भी इस वेडिंग को ऑर्गेनाइज करने के लिए मान जाती है, मगर Risa को Indian wedding के बारे में कुछ भी पता नहीं होता है। तो छवि उसे Indian wedding के बारे में सारी बातें समझाने लग वो कहती है कि Indian wedding बहुत ही ट्रेडिशनल तरीके से होती है, इनमें मेहंदी, संगीत और फेरे जैसे सेरेमनीज होती हैं। तभी छवि Risa को उन इंडियन कपल्स की फोटो दिखाती है, जिसे देखकर Risa के तो होश ही उड़ जाते हैं और हमें पता चलता है कि जिसकी शादी Risa ऑर्गेनाइज करने जा रही है वो उसी का एक्स बॉयफ्रेंड Arun है। इसके बाद Aoffy और जन गाना गा गा कर Risa और Arun की स्टोरी बताने लगते हैं कि जब Risa पढ़ाई करने यूके गई थी तो वहाँ वो Arun से मिली और फिर दोनों को एक दूसरे से प्यार हो गया। एक साल तक तो इन दोनों के बीच सब ठीक चलता रहा, लेकिन फिर एक दिन Arun ने किसी वजह से अचानक Risa से ब्रेकअप कर लिया, जिससे Risa को बहुत हर्ट हुआ। अब उन दोनों के इस गाने से तंग आकर Risa गुस्से में कहती है कि आखिर ऐसे कैसे Arun किसी से शादी कर सकता है और इसके बारे में मुझे कैसे पता नहीं चला। जिसपे उसके दोस्त उससे पूछते हैं कि क्या तुम अभी भी Arun से प्यार करती हो। तभी दूसरे सीन में हम Risa को एक वेडिंग ड्रेस में देखते हैं और Arun भी उसके सामने था और वो दोनों शादी करने वाले थे। तभी Risa कहती है कि नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, हमने तो ब्रेकअप कर लिया था और तुम्हारी तो किसी और के साथ शादी होने वाली थी, तुम्हारी फियोन्सी कहाँ है? जिसपे Arun कहता है कि वो तुम्हारे पीछे है। जैसे ही Risa पीछे मुड़ती है तो Arun के फियोन्सी Monica Risa को थप्पड़ मारने लगती है। तभी Risa की आंख खुल जाती है और हमें पता चलता है कि वो एक सपना देख रही थी। सीन शिफ्ट होती है एक महीने के बाद, जहां Thailand में हम एक जगह को देखते हैं जहां Arun और Monica की शादी होने वाली थी। Risa और उसके दोस्त Arun का वेट कर रहे होते हैं। तभी वहां Arun की एंट्री होती है। वो Risa से इतने दिनों के बाद मिलकर बहुत खुश था। तभी Arun Monica को सबसे इंट्रोड्यूस करता है। इसके बाद हम Monica और Arun को बीच पर वॉक करते हुए देखते हैं। वहीं Risa और उसके फ्रेंड उन्हें छुप छुप कर देख रहे थे। नेक्स्ट मॉर्निंग जब Risa उठती है तो उसके पास जैन का कॉल आता है। वो उसे बताती है कि एक प्रॉब्लम हो गई है, जिस प्री वेडिंग photographer को हमने बुलाया था उसका एक्सीडेंट हो गया है। ये इनके लिए एक बड़ा मसला था, जिस वजह से वो लोग बहुत परेशान हो जाते हैं। तभी Aoffy को एक photographer का याद आता है और अब एंट्री होती है movie के दूसरे हीरो Tim की। वो वहीं एक जगह पर बच्चों को मैजिक शो दिखा रहा था, मगर बच्चों को उसके मैजिक में जरा भी इंटरेस्ट नहीं आ रहा था। तभी वहाँ Risa आ जाती है। उसे देखकर Tim वहाँ से भागने लगता है, मगर Risa उसे पकड़ ही लेती है। Risa उसे सारी बात बताती है कि उसे अर्जेंट एक प्री वेडिंग शूट के लिए photographer की जरूरत है। वो उससे बहुत रिक्वेस्ट करती है, लेकिन Tim तो उसकी बात मानने के लिए तैयार ही नहीं होता। वो Risa से कहता है कि मुझे तुम्हारे साथ काम नहीं करना। अभी ये दोनों बहस कर ही रहे होते हैं कि तभी वहाँ पर वो आदमी आ जाता है जो Tim से मैजिक शो करवा रहा था। वो Tim से कहता है कि मैं तुम्हें एक भी पैसे नहीं दूंगा और कल से तुम यहाँ दोबारा मत आना, तुम्हारा मैजिक किसी को पसंद ही नहीं आता। जिससे Risa को हंसी आ जाती है और Tim अपनी बाइक लेकर वहाँ से चला जाता है। जिसके बाद जैन और Risa बड़े परेशान होते हैं। तभी वो देखते हैं कि Tim एकदम हीरो वाली चाल चलकर उन्हीं की तरफ आ रहा है।
लेकिन उसकी हीरोगिरी के चक्कर में वो सीढ़ियों से नीचे गिर जाता है, जिसके बाद Monica और Arun का फोटोशूट स्टार्ट हो जाता है और Tim उनकी फोटो लेने लगता है। फोटोशूट के बाद Arun सभी को अपनी और Monica की लव स्टोरी बताने लगता है। उनकी इतनी चीजी लव स्टोरी सुनकर Risa को वोमिटिंग आने लगती है, जिससे वो वहाँ से भागने लगती है। वहीं दूसरी तरफ Tim अब वापस जा रहा था क्योंकि उसका फोटोशूट का काम खत्म हो गया था, लेकिन Risa उसे रोक लेती है। फिर Tim उससे अपनी पेमेंट मांगता है तो Risa उसे कहती है कि तुम अभी कहीं नहीं जा सकते। वो उसे कहती है कि Monica और Arun को तुम्हारे फोटोज बहुत पसंद आए, इसीलिए वो चाहते हैं कि तुम अभी कहीं नहीं जाओ, लेकिन Tim उसे मना कर देता है, जिससे Risa उसे फिर से रिक्वेस्ट करने लगती है। वो कहती है कि तुमसे मैं प्रॉमिस करती हूँ कि मैं तुम्हें एक्स्ट्रा पेमेंट करूंगी, जिस पर Tim कहता है कि इतने बड़े वादे मत करो, तुमने तो पहले भी बहुत सारे प्रोमिसेस तोड़े हैं, जिसके लिए Risa Tim से सॉरी करती है। दरअसल पहले Tim भी Risa का एक्स था। वो उससे कहता है कि जब मुझे तुम्हारी जरूरत थी तो तुम मेरे साथ नहीं थी और अब जब तुम्हें मेरी मदद चाहिए तो तुम मुझे सॉरी कह रही हो। वो कहता है कि तुम्हारे इसी एटीट्यूड के वजह से Arun ने भी तुमसे ब्रेकअप कर लिया। उसकी इन सब बातों से Risa को गुस्सा आ जाता है और वो Tim को एक लात मारकर पूल में गिरा देती है। तभी उसे याद आता है कि Tim को तो स्विमिंग नहीं आती, जिससे वो भी उसे बचाने के लिए पूल में कूद जाती है। फिर वहाँ Arun आता है और उससे पूछता है कि तुम्हारा एक्स ठीक तो है ना, जिससे Risa उसे कहती है कि तुम्हें कैसे पता चला कि ये मेरा एक्स है। तो वो कहता है कि मुझे अभी अभी एक लड़की ने बताया है, जिससे वो कहती है ये मेरा एक्स नहीं है, बल्कि हम तो अभी भी एक दूसरे को डेट कर रहे हैं। इसके बाद Tim को होश आ जाता है और वो उससे कहता है कि तुमने Arun से झूठ क्यों बोला, तो वो कहती है कि मेरे पास और कोई ऑप्शन नहीं था और मैं Arun को शॉक्ड करना चाहती थी। तभी Aoffy वहाँ आकर उन्हें बताता है कि जो स्वॉर्ड फाइटिंग शो उन्होंने वेलकम सेरेमनी के लिए तैयार किया था वो अब यहाँ नहीं आ रही है, क्योंकि जिस गाड़ी से उस photographer का एक्सीडेंट हुआ था उसी गाड़ी में ये लोग भी थे और इसी वजह से वो अब नहीं आ सकते हैं। मगर अब इन लोगों के पास वेलकम सेरेमनी के लिए कोई दूसरी टीम नहीं थी। तभी टीम को देखकर Risa को एक आइडिया आता है, जिसके बाद सारे गेस्ट भी आ जाते हैं और वहीं हम टीम को शॉर्ट फाइटिंग करते हुए देखते हैं। यहाँ टीम की परफॉर्मेंस से सभी लोग काफी इम्प्रेस होते हैं, मगर तभी टिम की तलवार उसकी हाथों से छूट जाती है और वो Risa के ऊपर गिरने ही वाला होता है कि तभी टिम उसे बचा लेता है। इसके बाद Arun Risa से कहता है कि तुम्हारा बॉयफ्रेंड तो बहुत टैलेंटेड है, उसने सबका दिल जीत लिया और मैं इस बात से भी खुश हूँ कि मेरे जाने के बाद भी तुम किसी और के साथ खुश हो। इसके बाद टिम Risa के पास आकर अपना पेमेंट मांगता है तो वो उसे कहती है कि तुम्हारा काम अभी भी खत्म नहीं हुआ है, जिस पर टिम उससे कहता है कि अगर तुमने मेरा पेमेंट नहीं किया तो मैं Arun को जाकर सब कुछ सच सच बता दूंगा कि हम दोनों कपल्स नहीं हैं, जिससे Risa डरकर उसका पेमेंट कर देती है। फिर टिम उससे पूछता है कि मेरा रूम कौन सा है, जहां होटल के मैनेजमेंट से उन्हें पता चलता है कि अब वहाँ एक भी रूम खाली नहीं है। तभी वहाँ Monica के पेरेंट्स आ जाते हैं और उनसे कहते हैं कि तुम दोनों की तो शादी हो गई है ना, फिर तुम दोनों अलग अलग रूम में क्यों रहोगे? तभी वहाँ पर Arun और Monica भी आ जाते हैं और पूछते हैं कि क्या हो रहा है। तो Monica के पेरेंट्स उन्हें बताते हैं कि ये दोनों मैरिड होने के बाद भी सेपरेट रूम में रहना चाहते हैं। तो Arun कहता है कि तुम दोनों ने शादी कब की? अब Tim इन सब बातों को संभालते हुए उन्हें कहता है कि दरअसल Risa और मेरे बीच एक छोटी सी लड़ाई हो गई थी, बस इसीलिए Risa मुझसे थोड़ा नाराज है और वैसे हम दोनों तो एक ही रूम में रहने वाले थे। इन सब के बाद जब वो दोनों सोने जाते हैं तो Tim Risa से कहता है कि असल में तुम अभी तक Arun से मूव ऑन नहीं कर पाई, जिस पर वो कहती है कि ऐसा कुछ भी नहीं है। वहीं दूसरी तरफ हम Arun को देखते हैं, वो अपनी और Risa की पुरानी फोटोज और वीडियो को देखकर बहुत इमोशनल हो जाता है। वहीं Risa Tim की बातों को सोचते हुए बीच पर आ जाती है। तभी वहाँ Tim भी आ जाता है और वो दोनों बैठकर बातें करने लगते हैं। फिर अगली सुबह जब Risa की आंख खुलती है तो Tim उसके एकदम सामने था, जिसे देखकर वो डर जाती है क्योंकि उसने शर्ट नहीं पहना हुआ था। वो उससे कहती है कि तुमने मेरे साथ क्या किया, जिससे उन दोनों में झगड़ा हो जाता है। झगड़ा करते करते दोनों रूम से बाहर आ जाते हैं। वहीं से Monica और Arun भी जा रहे थे। उन्हें देखकर Tim उनसे पूछता है कि तुम दोनों की रात कैसी गुजरी, नींद तो अच्छे से आई ना? बातों ही बातों में Tim बार बार Risa को किस करता जा रहा था। नेक्स्ट सीन में मेहंदी की सेरेमनी शुरू हो जाती है, जहां Tim सभी की बहुत ही अच्छी अच्छी फोटोज लेता है। वहीं Risa के पास Arun के डैड आते हैं। वो Risa को अपनी और Arun के मॉम की शादी की बात बताने लगते हैं। तो Risa उनसे पूछती है कि आपको कैसे पता चला कि आपकी वाइफ ही आपके लिए सही लाइफ पार्टनर है? तो Arun के डैड उसे बताते हैं कि मुझे विस्पर्स ऑफ गॉड ने बताया था, जब तुम्हें पता चलेगा कि कोई तुम्हारे लिए सही है तो तुम्हें अपने आप ही फील हो जाएगा। अब उसके बाद संगीत सेरेमनी स्टार्ट हो जाती है, जहां Arun और Monica एक अच्छा सा डांस परफॉर्मेंस करते हैं। Risa Arun को Monica के इतना करीब देखकर जेलस होने लगती है और वहां से चली जाती है। तभी Tim भी उसके पास आता है और उसे कहता है कि मुझे पता है कि तुम अभी क्या फील कर रही हो, अगर तुम चाहो तो हम दोनों मिलकर Arun को भी जेलस कर सकते हैं। इसके बाद हमें इस movie का एक हिंदी सॉन्ग सुनने को मिलता है। वैसे तो ये पूरी movie इंग्लिश और थाई लैंग्वेज में बनाई गई है, लेकिन इस सीन में हिंदी गाना मेरे ख्याल से काफी यूनिक था और मजा तो तब आता है जब वहाँ Tim और Risa की इंडियन ड्रेस में एंट्री होती है। Risa और Tim इंडियन ड्रेस में बड़े प्यारे लग रहे थे। आपको कैसे लगे मुझे comment में जरूर बताना। गाने पर सभी लोग खूब डांस करते हैं। तभी अचानक से Arun के डैड के चेस्ट में बहुत तेज दर्द होता है और वो नीचे गिर जाते हैं, जिससे सभी लोग घबरा जाते हैं। तभी Tim उन्हें सीपीआर देकर उनकी जान बचा लेता है, जिससे सभी लोगों के जान में जान आती है। दूसरी तरफ Risa Tim को Arun के डैड की जान बचाने के लिए थैंक्स कहती है। अभी ये लोग बातें कर ही रहे होते हैं कि तभी वहाँ की लाइट चली जाती है। जैन वहाँ आकर उन्हें बताती है कि पूरे होटल से लाइट चली गई है और हर तरफ अंधेरा हो गया है, हमें गेस्ट्स को देखने जाना होगा। फिर वो लोग सभी को टॉर्च देने जाते हैं। Risa भी Arun को टॉर्च देने जाती है तो Arun उसे अपने रूम में लेकर जाता है। वहाँ Arun Risa को ड्रिंक ऑफर करता है।
वहीं वो Risa से कहता है कि मैं Tim को थैंक्स कहना चाहता हूँ, उसने मेरे डैड की जान बचाई, वो बहुत अच्छा है। ड्रिंक करते करते Risa एक दूसरे के काफी करीब आ जाते हैं। तभी Risa उससे कहती है कि मुझे जाना चाहिए, लेकिन Arun उसे रोक लेता है। वो उसे कहता है कि मुझे तुमसे कुछ कंफर्म करना है। वो बहुत दुखी होकर Risa से कहता है कि जब हमारा ब्रेकअप हुआ था तो मैं तुमसे दूर नहीं होना चाहता था, मुझे डर था कि मैं अपनी सबसे अच्छी दोस्त को खो दूंगा और आखिरकार मैंने तुम्हें खो ही दिया। मगर जब मैं तुमसे दोबारा मिला तो मुझे लगा कि गॉड मेरा टेस्ट ले रहे हैं और शायद तुम ही वो लड़की हो जिससे मैं सच्चा प्यार करता हूँ। इतना कहकर वो उसे किस करने के लिए आगे बढ़ता है, मगर वो उसे किस नहीं करता। तभी वहाँ की लाइट्स आ जाती है। वहीं Monica ये सारी चीजें देख लेती है। Monica को इससे बहुत बड़ा झटका लगता है। वो Arun से कहती है कि अब मुझे सब समझ आ गया है। वो कहती है कि मैंने तुमसे कितनी बार तुम्हारी एक्स के बारे में पूछा भी था, लेकिन तुमने मुझे कुछ भी नहीं बताया क्योंकि शायद तुम अभी भी इसी के साथ रहना चाहते थे। इतना कहकर वो रोती हुई वहाँ से चली जाती है। जिसके बाद Arun उसे समझाने के लिए उसके पीछे जाता है। बाहर आकर Monica एक गाड़ी में बैठ जाती है। Arun उसकी गाड़ी पर चढ़कर उसे समझाने की कोशिश करता है, मगर Monica उसकी एक न सुनकर गाड़ी स्टार्ट कर देती है। वहीं Risa भी उस गाड़ी के पीछे चढ़ जाती है और Tim भी अपनी बाइक लेकर उनका पीछा करने लगता है। Monica के गाड़ी तेजी से चलाने के कारण पीछे Risa गाड़ी से एकदम लटक जाती है। तभी सामने से एक कार आती है जिससे Monica अचानक से ब्रेक मारती है और बेचारा Arun सीधा जमीन पर जाकर गिरता है। वो Monica को समझाने की बहुत कोशिश करता है कि मैं तुम्हें Risa के बारे में बताने ही वाला था, लेकिन मुझे तुम्हें बताने से डर लग रहा था कि कहीं हमारा रिलेशन खराब न हो जाए। वो उसका पैर पकड़कर उससे बहुत माफी मांगता है, लेकिन Monica उससे कहती है कि तुम झूठ बोल रहे हो, तुम Risa को किस करने वाले थे। वो उससे कहता है कि अब मैं समझ गया हूँ कि तुम ही वो लड़की हो जिसके साथ मैं जिंदगी भर खुश रहूंगा। तभी वहाँ Risa आ जाती है। वो भी Monica को समझाने की कोशिश करती है। वो कहती है कि जब मैं तुम्हारी वेडिंग ऑर्गेनाइज करने आई थी तो मुझे लगा कि ये सब मैंने पैसों के लिए किया, लेकिन फिर मुझे एहसास हुआ कि ये सब मैंने Arun के करीब रहने के लिए किया, मगर मैंने Arun की आंखों में तुम्हारे लिए प्यार देखा है। जब वो मुझे किस करने आगे बढ़ा था तो वो वहीं रुक गया था और जब वो तुम्हारी गाड़ी के आगे कूदा तभी मैं समझ गई थी कि वो तुमसे कितना प्यार करता है और तुम दोनों के बीच मैं कैसे आ सकती हूँ। मुझे अब Arun नहीं चाहिए और Arun भी मुझसे प्यार नहीं करता है। मगर Monica उसे गुस्से में देखते हुए वहाँ से जाने लगता। तभी वहाँ Tim भी उसे समझाने आ जाता है। अब अगले दिन शादी शुरू हो जाती है। सभी लोग पूरी तैयारी के साथ थे, मगर ये लोग बहुत डर भी रहे थे क्योंकि Monica अभी तक नहीं आई थी। सभी लोगों को लगता है कि शायद वो नहीं आएगी, लेकिन तभी जेन और Aoffy वहाँ भागते हुए आते हैं और उन्हें बताते हैं कि Monica मान गई है और वो Arun का वेट कर रही है। ये सुनकर सभी लोग बहुत खुश हो जाते हैं। Arun Monica को एक और चांस देने के लिए थैंक्स कहता है। फिर दोनों फेरे लेने लगते हैं और तभी Risa छवि से पूछती है कि ये दोनों आग के आसपास क्यों घूम रहे हैं। तो वो बताती है कि ये शादी का एक इम्पोर्टेंट रिचुअल होता है, जिसमें कपल्स एक दूसरे से ज़िंदगी भर साथ निभाने का प्रॉमिस करते हैं। तभी इसी खुशी के बीच Risa नोटिस करती है कि Tim वहाँ पर नहीं है। वो उसे हर जगह ढूँढने लगती है। तभी उसके पास Tim का एक वॉइस मैसेज आता है। Tim उससे कहता है कि मैं तुम्हें कुछ बताना चाहता हूँ। मैंने तुम्हारे साथ पैसों के लिए काम नहीं किया, बल्कि मैं तो तुम्हारे पास रहना चाहता था और ये मौका मैं छोड़ कैसे सकता था। तुम्हारे साथ बिताए सारे पल बहुत खूबसूरत थे और मैं इस बात से भी बहुत खुश हूँ कि तुमने अब Arun से मूव ऑन कर लिया है और अब वक्त आ गया है कि मुझे भी मूव ऑन कर लेना चाहिए। मैं चाहता हूँ कि तुम्हें कोई बेस्ट मिले जो तुम्हें बहुत प्यार करे। ये सब सुनकर Risa Tim को रोकने के लिए बाहर आती है, मगर वहाँ उसे कोई भी गाड़ी दिखाई नहीं देती। तभी उसकी नज़र Arun के बारात वाले घोड़े पर पड़ती है। वो उसी पर चढ़ जाती है और वो एक प्रिंसेस की तरह अपने प्रिंस Tim को ढूँढने निकल जाती है। ये सीन वाकई में देखने लायक था। फिर वो उसे ढूंढते ढूंढते आखिरकार उसके सामने आ पहुँचती है। Risa को देखकर Tim बड़ा हैरान होता है। वो उससे पूछता है कि तुम यहाँ क्या कर रही हो, तो वो उसे बताती है कि मैंने विस्पर्स ऑफ गॉड की सुनी और इस बार मुझे इस मौके को जाने नहीं देना चाहिए। वो Tim से पूछती है कि क्या तुम मेरे साथ चलोगे, तो Tim उससे कहता है कि अब इस नए एडवेंचर के लिए मैं मना कैसे कर सकता हूँ। तभी वहाँ पर फायर क्रैकर्स फटने लगते हैं और इसी के साथ आज की ये इंटरेस्टिंग सी मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको आज की मूवी मुझे comment करके जरूर बताएं और वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।